Hello friends, welcome back to my channel Golu ki Saoji Rasoi. आज हम कच्चे आलू से एक नाश्ता तैयार करने वाले हैं, जो कि बहुत जल्दी बन जाएगा और बहुत टेस्टी भी रहेगा। अगर कोई मेहमान आ जाए और वक्त पे हमें कुछ बनाना हो तो उसके लिए ये नाश्ता बहुत ही अच्छा है, बहुत टेस्टी भी है और आसानी से बन भी जाता है। तो चलो इसे बनाते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे दो कच्चे आलू लिए हुए हैं। अभी ये आलू को मैं छील लूँगी और इस आलू के अभी हमें लच्छे करने हैं। तो ये एकदम बारीक इससे नहीं करना है, थोड़ा मोटे इससे हम इसको ग्रेट करेंगे। ग्रेट करने के बाद इसको हमें धो लेना है, क्योंकि इसका जो स्टार्च है वो अच्छे से निकल जाना चाहिए। तो इसलिए मैं इसको अच्छे से तीन चार पानी से धो लूँगी ताकि वो आलू अच्छे से साफ़ हो जाए। देखो मैंने ये आलू अच्छे से धो लिया है। अब इसका पूरा पानी निकाल के मैं इसको एक मिक्सिंग बाउल में डाल रही हूँ। अब मैंने कढ़ाई गैस पर रख दी है, उसमें मैं डाल रही हूँ डेढ़ कप पानी। पानी को उबलने देना है। पानी को जब उबली आ जाए तब हम इसमें डाल देंगे वन फोर्थ चम्मच हल्दी, इसके साथ ही एक छोटा चम्मच अजवाइन, एक छोटा चम्मच तिल, सफ़ेद तिल ली हुई है मैंने यहाँ पे, और थोड़ा आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और रेड चिली फ्लेक्स, इससे इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है, और एक चम्मच चाट मसाला। अब हम इसको मिक्स कर देंगे और ये जो आलू के लच्छे हमने निकाल के रख दिए थे वो अब हम इसमें डाल देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे ऊपर से एक छोटा चम्मच ऑयल। आप इसमें घी भी यूज़ कर सकते हो। और इसमें हम डाल देंगे स्वादानुसार नमक और इसको दो तीन मिनट तक के धीमी आंच पे हम पकने देंगे ताकि वो आलू है वो थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए।
ये देखो आलू थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे सूजी। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी सूजी ली हुई है, लेकिन मैं पूरी इसमें नहीं डालूंगी, थोड़ी थोड़ी डाल के इसमें मिक्स कर दूंगी। ऐसी थोड़ी थोड़ी सूजी डाल के इसको मिक्स कर देना है। जितनी सूजी इसमें आएगी सिर्फ उतनी ही मैं डालूंगी, क्योंकि सूजी पानी सोख लेते हैं। ऐसी ही थोड़ी थोड़ी सूजी डाल के इसको मिक्स करना। बहुत ही टेस्टी ऐसे नाश्ता बनता है और सबको बहुत पसंद भी आएगा। आप चाहे तो इसमें गाजर, पत्ता गोभी, शिमला मिर्च ये भी डाल सकते हो। ये देखो इतनी सूजी में ये पानी पूरा सोख लिया है, मतलब ये अभी हमें सूजी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो उसमें से एक छोटा चम्मच सूजी बच गई है, मतलब डेढ़ कप पानी में मैंने करीब एक कटोरी सूजी डाली हुई है। अभी इसको हमें दस मिनट तक के पकाना है। तो इसको हम ढक के दस मिनट तक पकने देंगे। दस मिनट हो चुके हैं और ये सूजी भी पक गई है, क्योंकि वो पूरा कढ़ाई छोड़ रही है, मतलब वो अच्छे से पक चुकी है। तो अब हम गैस को ऑफ कर देंगे। मैंने यहाँ पे एक प्लेट में थोड़ा सा तेल डाल दिया है, वो पूरा तेल मैं प्लेट में अच्छे से लगा लूँगी। और इसी के ऊपर मैं डाल रही हूँ ये सूजी जो हमने पका के रखी थी, ये थोड़े पाँच मिनट ठंडी होने देना है, उसके बाद डालना है, क्योंकि बहुत ही गर्म रहता है। और इसको अभी हमें हाथ से अच्छे से प्रेस करना है। आप किसी भी आकार का इससे बना सकते हो। मुझे स्क्वायर में बनाना है तो मैं इसको स्क्वायर शेप में ही सेट कर रही हूँ। ऐसे ही इसको हाथ से प्रेस करके इसका शेप तैयार करना है। ये देखो ये अच्छे से हमारा ये एकदम सेट हो चुका है। अभी हमें इसे छोटे-छोटे पीस में काटना है, तो उसके लिए मैं इसको चाकू से ऐसे इसके छोटे-छोटे पीस कर दूंगी। ये देखो ये हमारे पूरे पीसेस तैयार हो चुके हैं। अब हम इसको निकाल लेंगे बाहर। ज़्यादा पतला भी नहीं और ज़्यादा मोटा भी नहीं।
ऐसे ही पीसेस हमें तैयार करके रखने हैं। ये देखो, ये हमारे पीसेस पूरे अच्छे से निकल चुके हैं। बहुत, आप चाहे तो इसको ऐसे भी खा सकते हो, ऐसे ही ये टेस्टी लगता है, लेकिन हम इसको अभी तलने वाले हैं। इसके लिए मैंने गैस पे पैन रख दिया है और उसमें तेल गरम करने के लिए रख दिया है। तेल जब थोड़ा सा गरम हो जाए तब हम ये एक एक पीसेस इसमें डाल देंगे। इसको धीरे धीरे पकाएंगे और गैस एकदम लो टू मीडियम फ्लेम पे ही होनी चाहिए, तभी ये क्रिस्पी अच्छे से क्रिस्पी बनेंगे। तो जितने इसमें आए हैं उतने मैंने डाल दिए। अब इसको हम धीरे धीरे पकने देंगे। आप इसको शैलो फ्राई भी कर सकते हो, डीप फ्राई भी कर सकते हो या फिर वैसे भी खा सकते हो। ऐसे ही इसको चम्मच से उल्टा सीधा करके हम पाँच मिनट तक के पकने देंगे ताकि ये अच्छे से क्रिस्पी बन जाए। आप इसके बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हो। इसमें और सब्जियां डालेंगे और healthy हो जाएगा, तो बच्चों के लिए भी ये अच्छा ही रहता है। चलो ये अभी पक चुके हैं, मैं इसको निकाल लूँगी। ये देखो, ये बन गया हमारे kachche aalu aur suji का नया नाश्ता, जो कि बहुत ही क्रिस्पी है और बहुत आसानी से बन जाता है। बहुत टेस्टी भी लगता है, एकदम क्रिस्पी दिख रहा है और ये अंदर से भी अच्छे से पक चुका है, बहुत ही टेस्टी लगता है। ये देखो, आप इसको ग्रीन चटनी के साथ खाइए या टोमेटो सॉस के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना। Thank.